जहाँ परिंदा भी पर ना मार सके, वहाँ दो दो धमाके। जम्मू एर्पोर्ट के खरीब एरफोर्स स्टेशन के अंदर हुए बलास्ट के सबूत सामने आए हैं। इसी धमाके से जुड़ा एक CCTV वीडियो भी सामने आया है। इसी वज़ा से ड्रोन या एर बलून के थियरी पर शक गहरा हो जाता है। वायू सेना जो बयान जारी किया है उस बयान के अनुसार ये लो इंटेंस्टी के जो है दो दमाके थे। लेकिन इस दमाके कैसे हुए, किसने करवाए, ये सबी अभी जो है जांच का विशह है। लेकिन रिपोर्टे जो आ रही है कि ये ड्रोन के जरीया हमला हुआ है। तो सबी टीमें आ चुकी है, एनाई भी पहुँच रही है तो इसको पूरी तरह से हर एंगल से जो है इसकी जांच हुए है। लेकिन इन दो दमाकों के बाद सुरक्षा को लेकर कई गंभीर सवाल खड़े हुए हैं। सबसे एहम सवाल कि ये धमाका कैसे किया गया। तमाम सवालों के जवाब अभी आने बागी हैं। आपको बता दें कि एयर फोर्स स्टेशन के आसपास चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों की तैनाती हैं। एनाई ए, एयर फोर्स, एनस जी समेट कई एजनसियां हर सवाल का जवाब खोजने में जुटी हैं। तफ्तीश के बीच एयर फोर्स ने अमवाला पठानपोर्थ और अवनती पूरा एयर फोर्स स्टेशन को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है।